दोस्तों, ACF और RFO की जो प्री की परीक्षा होती है ये PCS के साथ ही होती है, लेकिन मेंस की जो परीक्षा होती है ये अलग-अलग होती है। तो ACF RFO में जो मेंस का पेपर हुआ ये 3 अप्रैल को हुआ था और इस वीडियो में हम 3 अप्रैल को ACF RFO के लिए जो GS के क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हीं को करेंगे डिस्कस। ये क्वेश्चन पेपर पहले तो मिल नहीं रहा था और जब मिला भी तो इसमें जो, अ, क्वेश्चन पेपर मुझे मिला उसमें स्कैन करने के बाद पढ़ने लायक ठीक ठीक आ नहीं रहा था, तो सारे क्वेश्चन मुझे टाइप करवाने पड़े हैं और अब सारे प्रश्नों को हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और सभी प्रश्न क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं for all the upcoming exam, खासतौर से PCS 2022 के लिए जो लोग अपीयर होने वाले हैं वो लोग तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल देखें और ध्यान से देखें। कोई भी क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। जहाँ तक संभव बन पड़ा है तथ्यों को अपडेट रखने का प्रयास किया गया है, जो पुराने डेटा हैं उनको भी अपडेट कर दिया गया है, लेकिन फिर भी वीडियो को यथासंभव शॉर्ट रखने की कोशिश की गई है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, विजय सागर पक्षी विहार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। महोबा, मेरठ, मुरादाबाद और महाराजगंज, ये चार ऑप्शन दिए गए थे। विजय सागर पक्षी विहार ये कहाँ पर है? तो ये मिलेगा आपको महोबा में मिलेगा, ठीक है, महोबा में। फिर अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित सतत विकास समाधान नेटवर्क ने सितंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री को सतत विकास लक्ष्य प्रगति पुरस्कार से सम्मानित किया? ये प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सतत विकास लक्ष्य प्रगति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है बांग्लादेश की पीएम को, ठीक है। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन ए, बांग्लादेश। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। यहाँ पर सूचियाँ दी गई हैं, Banias Libya, Tripoli Tripoli Israel, Eilat Jordan, Aqaba Syria. तो जैसा कि आप जानते हैं यहाँ पर आपको उस मैच भर करा देना है और इसका उत्तर मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ। बनियास मिलेगा आपको सीरिया में, त्रिपोली लीबिया में, इलात इजराइल और अकबा जॉर्डन में। तो यहाँ पर ये अंतर्राष्ट्रीय भूगोल से संबंधित क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गैब्रियल बोरिक को 35 वर्ष की आयु में दिसंबर 2021 में किस देश का राष्ट्रपति बनाया गया है? गैब्रियल बोरिक ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? तो सही जवाब इसका है ऑप्शन सी, यानी कि चिली के, ठीक है। और भारत में वर्षा वन अनुसंधान संस्थान, वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? पोर्ट ब्लेयर, जोरहट, तिरुवनंतपुरम और कोयम्बटूर, ये हैं आपके ऑप्शन। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान ये आपको कहाँ पर मिलेगा? जोरहट में मिलेगा, यानी कि आपका विकल्प भी यहाँ पर करेक्ट है। फिर देखिए, देश में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किस वर्ष शुरू हुई थी? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को किस साल स्टार्ट किया गया था? 2019, 2017, 2016 या फिर 2018? सही जवाब है 2016, याद रखना इसको भी।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित जनगणना वर्षों में किसे भारत के जनांकीय इतिहास में महान विभाजक रेखा के रूप में जाना जाता है? ये है 1921, ऑप्शन बी। ये प्रश्न तो पिछले 20 सालों में कम से कम, अ, 14 बार पूछा गया होगा, याद रखिएगा इसको। निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? उत्तर प्रदेश के जनपद दिए गए हैं और अधिकतम या न्यूनतम क्षेत्रफल दिया गया है। बताना है आपको कि एक इसमें जो सही सुमेलित नहीं है। लखीमपुर खीरी अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल, क्या ये सही है? हाँ, ये बिल्कुल सही है। इसके बाद आता है सोनभद्र अधिकतम वनाच्छादित क्षेत्रफल, ये भी करेक्ट है। सीतापुर न्यूनतम भौगोलिक क्षेत्रफल, तो यहाँ पर देखो अगर न्यूनतम भौगोलिक क्षेत्रफल के बारे में बात करें तो आपके दिमाग में दो डिस्ट्रिक्ट आएंगे, एक तो आपका आ जाएगा भदोही और दूसरा आ जाएगा हापुड़। तो दोनों विकल्प नहीं है यहाँ पर, तो ये आपका गलत हो जाएगा और इसी को हम आंसर कर देंगे। संत रविदास नगर न्यूनतम वन आच्छादित क्षेत्र, ये भी सही है, ठीक है। विश्व का कौन सा देश 2020 में लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक था? लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक वर्ष 2020 में कौन सा देश था? सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए कौन सा होगा? जी हाँ, कनाडा। सिक्कों के टकसाल का नाम लिखने की परंपरा भारत में किस सुल्तान ने स्टार्ट की थी? जो सिक्के थे उस पर नाम लिखा जाता था, तो ये जो परंपरा थी वो किस सुल्तान ने स्टार्ट की थी? आपके ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, बलबन या फिर इल्तुतमिश। सही जवाब क्या हो जाएगा? गेस करो। आंसर है ऑप्शन डी इल्तुतमिश। नवंबर 2021 में नीति आयोग द्वारा घोषित सतत विकास लक्ष्य शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021 में निम्नलिखित में कौन सा शहर है जिसने पहला स्थान प्राप्त किया है? तो नीति आयोग ने जारी किया था नवंबर 2021 में सतत विकास लक्ष्य शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021। पहला स्थान मिला था किसको? इंदौर, शिमला, वाराणसी और चौथा विकल्प है यहाँ पर तिरुपति। तो इसमें से सही जवाब क्या हो जाएगा? शिमला। ठीक है, शिमला। बहुत सारे लोग इसमें इंदौर पे जा रहे होंगे, इंदौर नहीं है, इसका सही जवाब है शिमला। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सी स्थानीय गर्म पवन नहीं है? स्थानीय गर्म पवन की बात यहाँ पर हो रही है। सांता आना, मिस्ट्रल, टाकू और फान। सांता आना, मिस्ट्रल, टाकू और फान में स्थानीय गर्म पवन कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर देखिए आपके कूट दिए गए हैं विकल्प, इसमें से आपको उत्तर देना है। सही जवाब है ऑप्शन सी, 2 और 3, मिस्ट्रल और टाकू, ठीक है, जो कि हैं विकल्प सी में, तो हमारा सी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में किस एक स्थान पर शिल्प में विष्णु वराह अवतार दर्शाया, दर्शाया गया है? शिल्प में विष्णु वराह अवतार कहाँ पर दर्शाया गया है? उदयगिरी गुफा विदिशा में है, एलोरा गुफा औरंगाबाद में है, और हाथी गुम्फा कहाँ पर है? भुवनेश्वर में। एलिफेंटा गुफा मुंबई में। जब भी मौका मिला करे ऐसे स्थानों पर जाया करिए, ज्ञानवर्धन भी होगा और काफ़ी रोमांच भी आएगा। सही जवाब इसका देखिए ऑप्शन ए है विदिशा, जो कि मध्य प्रदेश में है। उदयगिरी गुफा, वहीं पर मिलेगा आपको विष्णु वराह अवतार की तस्वीर। ठीक है, फिर देखिए कृषि गणना 2015-16 के अनुसार भारत में भूमि जोतों का औसत आकार कितना है? 2015-16 की जो कृषि गणना हुई थी उसके मुताबिक भारत में भूमि जोतों का जो औसत आकार है वो कितना है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपके दिए गए हैं। सही जवाब इसका क्या हो जाएगा बताओ? जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ, ऑप्शन डी 1.01 हेक्टेयर। फिर देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी के अनुयायी किस भारतीय दर्शन में विश्वास करते थे? थियोसोफिकल सोसाइटी के जो अनुयायी थे वो किस भारतीय दर्शन में विश्वास करते थे? सांख्य, न्याय, वैशेषिक और जैन दर्शन। आपके ऑप्शन है, सही जवाब है सांख्य दर्शन। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 अपनी अधिसूचना की तिथि से कितने वर्षों के लिए वैध है? उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2021, सॉरी, उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 अपनी अधिसूचना की तिथि से कितने वर्षों के लिए वैध है? ऑप्शन बी सही है इसका, पाँच वर्षों के लिए। फिर देखिए एम एल एन जी निम्नलिखित में से किस दल का निजी अर्धसैनिक संगठन था? चार ऑप्शन है आपके सामने। एम एल एन जी किस दल का निजी अर्धसैनिक संगठन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नहीं था, फॉरवर्ड ब्लॉक का भी नहीं था, जस्टिस पार्टी का भी नहीं था, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग, एम एल माने मुस्लिम लीग। ठीक है, फिर देखिए सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। भारत के जलप्रपात और स्थान दिए गए हैं, इनको आपको मैच कराना है। बरकाना, कंदाधार, वाचाझाल और फलानी। और यहाँ पर ये लोकेशन आपको मैच करानी है। चलिए मैच कराते हैं फटाफट। बरकाना मिलेगा आपको कहाँ पर? कर्नाटक में, रट लीजिए। कंदाधार उड़ीसा में, वाझाचल केरल में, पलानी मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, बरकाना कहाँ पर है? कर्नाटक में, कंदाधार उड़ीसा में। इस प्रकार से इसको आपको मैच कराना है। फिर मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? मुद्रा राक्षस नामक जो किताब है उसको किसने लिखा है? भवभूति, बाणभट्ट, विशाख नंदन या फिर कालिदास। सही जवाब क्या हो जाएगा? विशाख दत्त ने लिखा है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस किसने लिखा है? मुद्रा राक्षस विशाख दत्त ने, ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर देखिए फिलीपींस और वियतनाम के बीच निम्नलिखित में से कौन सा सागर स्थित है? फिलीपींस और वियतनाम के बीच कौन सा सागर मिलेगा आपको? फिलीपींस सागर मिलेगा, पूर्व चीन सागर मिलेगा, दक्षिण चीन सागर मिलेगा या फिर सेलेबिस सागर मिलेगा। तो मिलेगा यहाँ पर दक्षिणी चीन सागर, यानी कि ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। फिलीपींस और वियतनाम के बीच क्या मिलेगा? दक्षिणी चीन सागर मिलेगा आपको।
भारत में डाक टिकट का चलन किसने स्टार्ट किया था? डाक टिकट की शुरुआत की गई थी किसके द्वारा? Warren Hastings, Lord Dalhousie, Lord Cornwallis, Lord Wavell. चलो फिफ्टी फिफ्टी हो गया, आप बताओ। सही जवाब है ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के अनुसार सर्वोत्तम गंगा नगर यानी कि गंगा टाउन कौन सा है? प्रयागराज, कानपुर, वाराणसी या फिर हरिद्वार। सर्वोत्तम गंगा नगर यानी कि गंगा टाउन स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के मुताबिक कौन सा है? वाराणसी है। रूस का आर्खानजेलस्क बंदरगाह, रूस में एक बंदरगाह है आर्खानजेलस्क, यह किस सागर पर है? बाल्टिक सागर, काला सागर, बेरिंग सागर या फिर बेरिंग सागर। बेरिंट और बेरिंग ये दो सागर हैं। सही जवाब इसका बेरिंट। तो आर्खानजेलस्क बंदरगाह जो है कहाँ पर मिलेगा आपको? वेरिंट में मिलेगा। देखिए जो प्रश्न कठिन होते हैं, मैं बार बार आप लोगों से कहता रहा हूँ, फिर कहता हूँ कि जो प्रश्न कठिन होते हैं सभी के लिए कठिन होते हैं, उसमें तो सभी लोग गेस करते हैं। मेरिट डाउन कहाँ से होती है? जब आप सरल प्रश्नों को छोड़ देते हैं, जो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं जब वो छूट जाते हैं तब आपके लिए मुश्किल खड़ी हो जाती है। अब यहाँ पर देखिए निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करिए। विचार क्या करना है कि घटनाएं कब हुई थी, कौन पहले हुई, कौन सी बाद में हुई, तो ईयर वाइज याद रखिएगा इनको। मगरमच्छ प्रजनन परियोजना, हाथी परियोजना, प्रोजेक्ट टाइगर, इसके बाद आता है वन महोत्सव। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले आता है वन महोत्सव। वन महोत्सव सबसे पहले स्टार्ट किया गया था, उसके बाद प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ, फिर मगरमच्छ प्रजनन परियोजना और फिर हाथी परियोजना। चार तीन एक दो इसका सही जवाब है। महाराजा दिलीप सिंह ने पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय से संबंधित कागजातों पर कब हस्ताक्षर किए थे? महाराजा दिलीप सिंह ने पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय से संबंधित जो कागजात थे उस पर हस्ताक्षर किए थे 29 मार्च अट्ठारह सौ उनचास में। विकल्प सी हमारा करेक्ट है। भारत सरकार के विपणन और निरीक्षण निदेशालय का मुख्यालय कहाँ पर है? विपणन और निरीक्षण निदेशालय का जो मुख्यालय मिलेगा आपको कहाँ पर मिलेगा? गाजियाबाद, अहमदाबाद, हैदराबाद या फिर फरीदाबाद। सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? फरीदाबाद में मिलेगा आपको भारत सरकार के विपणन और निरीक्षण कार्यालय का मुख्यालय फरीदाबाद में। फिर देखिए अगला क्वेश्चन, आईएनएस विशाखापत्तनम के बारे में विचार करिए। दो स्टेटमेंट हैं, उसके बाद कूट दिया गया है, कौन से कूट सही है ये आपको बताना है। तो आईएनएस विशाखापत्तनम, इनसे नवंबर 2021 में विशाखापत्तनम से भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। नवंबर 2021 में विशाखापत्तनम से भारतीय नौसेना में शामिल, और यह परमाणु, जैविक और रासायनिक युद्ध की परिस्थितियों में लड़ने के लिए सुसज्जित है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी, केवल दूसरा सत्य है। इसे नवंबर 2021 में मुंबई से भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था, विशाखापत्तनम से नहीं, विशाखापत्तनम से नहीं बल्कि मुंबई से शामिल किया गया था।
रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर वाराणसी किस देश की सहायता से बना है? रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर वाराणसी बना है जापान की सहायता से। ऑप्शन सी करेक्ट है। निम्नलिखित में कौन सी भारतीय नदी का युग्म भ्रंश घाटी से होकर बहती है? कौन सी भारतीय नदी है जो कि भारतीय नदी का युग्म भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदी? सरयू और गंडक, कावेरी एवं गोदावरी, नर्मदा और तापी, गंगा एवं कोसी। सही जवाब इसका ऑप्शन सी है, नर्मदा और तापी बहते हैं युग्म भ्रंश से, युग्म भ्रंश घाटी से बहती हैं नर्मदा और तापी, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। चंदेल वंश का पहला शासक कौन था? ये क्वेश्चन पूछा गया था। जयसिंह, यशोवर्मन, नन्नुक और धंग। चंदेल वंश का पहला शासक कौन था? जयसिंह, यशोवर्मन, नन्नुक या धंग? सही जवाब इसका हो जाएगा नन्नुक। मेहरौली के लौ स्तंभ लेख में उल्लिखित राजा का क्या नाम है? मेहरौली का जो लौ स्तंभ है उसमें जो उल्लिखित राजा का नाम है वो क्या है? कुबेर, समुद्र, कनिष्क या फिर चंद्र? तो चंद्रगुप्त मौर्य का नाम उसमें मिलेगा आपको। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट है। व्यापार सुविधा समझौता टीएफए किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? व्यापार सुविधा समझौता को किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि अंकटाड के द्वारा, यूरोपीय आर्थिक समुदाय के द्वारा, विश्व व्यापार संगठन के द्वारा या फिर दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ यानी कि आसियान के द्वारा। सही जवाब है विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन के द्वारा यानी कि विकल्प इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, विश्व व्यापार संगठन। तो व्यापार सुविधा समझौता टीएफए किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? विश्व व्यापार संगठन के द्वारा। होयसल वंश के प्रथम स्वतंत्र शासक विष्णुवर्धन ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? विष्णुवर्धन ने, जो कि होयसल वंश का पहला स्वतंत्र शासक था, उसने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? रामेश्वरम, महाबलीपुरम, द्वार समुद्र या फिर तंजौर। सही उत्तर बताइए। सही उत्तर हो जाएगा इसका द्वार समुद्र। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन दिसंबर 2021 में पणजी गोवा में किया गया और यह भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का तीसरा संस्करण था। तो कौन से स्टेटमेंट इसमें सही है, ये प्रश्न है यहाँ पर। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का यह तीसरा संस्करण था, ये ये कहा जा रहा है, और इसका आयोजन हुआ था दिसंबर 2021 में पणजी गोवा में। ये दो चीज़ें बताई गई हैं। सही जवाब इसका हो जाएगा केवल एक सही है यहाँ पर।
आपको बता दें कि यह भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का सातवां संस्करण था, तीसरा नहीं था बल्कि ये सातवां था, सेवंथ। ठीक है, फिर देखिए अगला क्वेश्चन, ईसामी बर्नी और इब्न बतूता किस मुस्लिम शासक के समकालीन थे? ईसामी बर्नी और इब्न बतूता, तो इब्न बतूता से आपको पता चल गया होगा यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन सी हमारा सही जवाब है। निम्नलिखित में कौन एक भारत में जैव विविधता का हॉट स्पॉट है? भारत में जैव विविधता का हॉट स्पॉट कौन सा है? सही जवाब है इसका भारत म्यांमार क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है। फिर देखिए, जिप्सम के प्रयोग से पौधों को निम्नलिखित में कौन सा तत्व प्राप्त होता है? जिप्सम के प्रयोग से पौधों को कौन सा तत्व प्राप्त होता है? फास्फोरस, गंधक, मैग्नीशियम या फिर लोहा। सही जवाब है ऑप्शन बी, जिप्सम से मिलेगा क्या? गंधक मिलेगा। नवंबर 2021 में आयोजित आपदा प्रबंधन पर पांचवें विश्व कांग्रेस के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? नवंबर 2021 में आयोजित आपदा प्रबंधन पर पांचवें विश्व कांग्रेस के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो पांचवां विश्व कांग्रेस जो कि वो आयोजित हुआ नवंबर 2021 में आपदा प्रबंधन पर, इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था, करेक्ट है। भारत में आपदा प्रबंधन पर विश्व कांग्रेस का यह पहला आयोजन था, पहला नहीं था बल्कि ये पांचवां था, तो केवल पहला विकल्प यहाँ पर आपको सही मिल रहा है। आपदा प्रबंधन का विश्व कांग्रेस का यह भारत में पांचवां आयोजन था, ये याद रखना, ठीक है। और इस पर जो ये जो पांचवां आयोजन हुआ था आपदा प्रबंधन पर, ये 24 से 27 नवंबर तक हुआ था 2021 में, नई दिल्ली में हुआ था। सूची एक को सूची दो से मैच कीजिए। दर्पण, संवाद प्रभाकर, मुंबई समाचार, स्वदेश मित्रन। स्वदेश मित्रन हो जाएगा तमिल से, मुंबई समाचार गुजराती से, दर्पण मराठी में, संवाद प्रभाकर बंगाली में, ठीक है। दर्पण मराठी, संवाद प्रभाकर बंगाली, मुंबई समाचार गुजराती, स्वदेश मित्रन तमिल, ये सही कूट है। उत्तर प्रदेश का लोकगीत कौन सा नहीं है? तेरह ताल, कजरी, सोहर और चैती। तो कजरी, सोहर और चैती ये सब उत्तर प्रदेश के फोक फोक डांस हैं। तेरह ताल कहाँ पर होता है? राजस्थान में होता है। तो ऑप्शन ए आपका उत्तर बन गया। सिखों द्वारा अपनी पृथक पहचान के लिए 19वीं शताब्दी में सिंह सभा का आंदोलन हुआ था। सिंह सभा पहली बार कहाँ पर हुई थी? पटियाला, अमृतसर, जालंधर, फगवाड़ा। सिंह सभा का पहला आयोजन कहाँ पर हुआ था? अमृतसर में हुआ था। तो विकल्प बी यहाँ पर करेक्ट है। फिर देखिए कौन सा रामसर साइट उत्तर प्रदेश में नहीं है? सूर सरोवर, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, सुरिनसर मानसर और सरसई। तो सूर सरोवर, समसपुर और सरसई ये सब उत्तर प्रदेश में है। सुरिनसर मानसर जिले आपको मिलेंगी जम्मू और कश्मीर में। तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर।
सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है आपको। देखिए यहाँ पर रिहंद परियोजना, नागार्जुन सागर परियोजना, पोचमपाद परियोजना और माता टीला परियोजना। तो चलो मैच कराते हैं फटाफट। रिहंद परियोजना को रिहंद परियोजना पे ही रहने देते हैं, ये तो सही जवाब है। नागार्जुन सागर परियोजना को रहने देते हैं कृष्णा नदी पर, ये भी सही है। पोचमपाद परियोजना गोदावरी पर, माता टीला परियोजना बेतवा पर। ठीक है, दोबारा से देखिए, रिहंद परियोजना रिहंद पर, नागार्जुन सागर कृष्णा पर, पोचमपाद गोदावरी और माता टीला बेतवा पर। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का दक्षिण एशिया का क्षेत्रीय केंद्र कहाँ पर स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का दक्षिण एशिया का क्षेत्रीय केंद्र मिलेगा आपको मेरठ, कानपुर, वाराणसी या फिर गोरखपुर में। सही जवाब है वाराणसी में, वाराणसी करेक्ट है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का दक्षिण एशिया का क्षेत्रीय कार्यालय मिलेगा आपको बनारस में, यानी कि वाराणसी में। ग्रुप कैप्टन अभिनंदन वर्धमान को नवंबर 2021 में कौन सा वीरता पुरस्कार प्राप्त हुआ था? वर्धमान, अभिनंदन वर्धमान का नाम आपको याद होगा और इनको मिला था वीर चक्र। ऑप्शन ए करेक्ट है, ये भी आपको याद होगा, वीर चक्र। सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के कितने वर्ष के बाद कलिंग पर विजय प्राप्त की थी? कभी-कभी विकल्प में रहता है 9 वर्ष भी, कभी-कभी रहता है 8 वर्ष। तो 8 या 9 वर्ष दोनों ही सही हैं। यहाँ पर 8 वर्ष दिया गया है तो 8 वर्ष, ऑप्शन ए करेक्ट है। स्टेट वाइज बदलता है, बिहार में जब पीसीएस परीक्षा होती है तो वहाँ पर अक्सर 9 वर्ष दिया जाता है, यूपी में होती है तो 8 वर्ष दिया जाता है। फिलहाल आपको जिस स्टेट की तैयारी कर रहे हो उस स्टेट के आंसर की के मुताबिक चलना पड़ता है। विशेष आर्थिक क्षेत्र स्पेशल इकोनॉमिक जोन या सीजेड के संदर्भ में विचार करिए। पहला स्टेटमेंट है कि विशेष आर्थिक क्षेत्र स्पेशल इकोनॉमिक जोन में जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं को आयात माना जाएगा, करेक्ट। विशेष आर्थिक क्षेत्र या सीजेड के उत्पादन इकाइयां स्थापित करने वाली कंपनियों को शुरुआती 5 वर्ष की अवधि के लिए करों का भुगतान नहीं करना पड़ेगा, करेक्ट। यानी कि दोनों विकल्प यहाँ पर सही हैं, तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों विकल्प करेक्ट हैं। फिर देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बोध गया कहाँ मिलेगा आपको? बोध गया मिलेगा आपको बिहार में, सारनाथ उत्तर प्रदेश में, अजंता महाराष्ट्र में और सोमनाथ गुजरात में। तो ये हमारा जो ऑप्शन सी है ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी अजंता। उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग का गठन कब हुआ था? ये आपके ऑप्शन है 2016, 17, 18, 19।
कृषक समृद्धि आयोग का गठन किया गया था 2017 में। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय वनीकरण एवं पारिस्थितिकी विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? राष्ट्रीय वनीकरण और पारिस्थितिकी विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? ये आपके ऑप्शन है, सही जवाब इसका 1992 है। राष्ट्रीय वनीकरण और पारिस्थितिकी विकास बोर्ड की स्थापना हुई उन्नीस सौ बानवे में। कौन एक सही सम्मिलित नहीं है? गाय मेवाती होती है, मतलब नस्ल दिया गया है आगे। गाय की एक नस्ल मेवाती है, भैंस की नीली नस्ल भी होती है, और बकरी की नस्ल में आती है बर्बरी, ये भी सही है। पश्मीना जो है ये बकरी की नस्ल है, ठीक है, पश्मीना साल भी मिलती है, ये भेड़ की नस्ल नहीं है, लोग इसमें ही जाएंगे। तो पश्मीना जो है ये बकरी की नस्ल होती है, भेड़ की नहीं होती है। और ये कहाँ पर मिलती है? जम्मू कश्मीर में ज़्यादातर, ज़्यादातर जम्मू के इला-, इलाके में। फिर देखिए, नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभंकर एक कार्टून चरित्र को चुना गया था 2021 में। नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभंकर चुना गया था किसको? चाचा चौधरी को चुना गया था। चाचा चौधरी डायमंड कॉमिक्स में आता था ये, ये जो चरित्र था इनसे संबंधित जो कहानियाँ आती थी, और प्राण लिखते थे इनकी कहानियों को। फिलहाल प्राण इस दुनिया में नहीं है तो नई कहानियाँ भी नहीं बन रही हैं, लेकिन ये जो, अ, चरित्र था बहुत ही पसंद किया जाता था। यूरोप के निम्नलिखित में कौन सा राजधानी शहर उत्तरी ध्रुव के पास स्थित है? कौन सा राजधानी शहर है जो कि उत्तरी ध्रुव के पास है? ओस्लो, हेलसिंकी, स्टॉकहोम और मास्को। सही जवाब इसका हो जाएगा हेलसिंकी। हेलसिंकी। रूस का कुजबास प्रदेश जो है ये प्रसिद्ध किसके लिए? लौह अयस्क के लिए, तांबा के लिए, कोयला के लिए या फिर सोना के लिए? कुजबास प्रसिद्ध है कोयला के लिए, यानी कि विकल्प सी हमारा यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में कौन केंद्रीय मौद्रिक नीति प्राधिकरण है? केंद्रीय मौद्रिक नीति प्राधिकरण ये तो आप जानते ही हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट रहेगा। नवंबर 2021 में भारत के बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया था? नवंबर 2021 में भारत का जो बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ उसमें कौन सी फिल्म बेस्ट फिल्म चुनी गई थी? Low ground between the feet, any day now, ring wandering, land of dreams. मुझे याद आ रहा है कि ऑप्शन सी याद आ रहा है मुझे, रिंग वंडरिंग रही होगी शायद। सही उत्तर देख लेते हैं, हाँ रिंग वंडरिंग ही है। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करिए, करिंगा, वेम्बनाड, पुलिकट और विक्रोली। तो यहाँ पर आपको मैच कराना है, ठीक है। करिंगा मिलेगा आपको कहाँ पर? केरल में मिल जाएगा। करिंगा सॉरी करिंगा आंध्र प्रदेश में मिल जाएगा आपको, वेम्बनाड केरल में हुआ है, पुलिकट तमिलनाडु और विक्रोली महाराष्ट्र में, ठीक है। विष्णु प्रयाग विष्णु प्रयाग निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? आपको विष्णु प्रयाग देखना है तो किन नदियों के संगम पर, संगम पर आप जाएंगे? धौली गंगा और गंगा पर जाएंगे, गलत हो जाएगा, वहाँ नहीं दिखेगा विष्णु प्रयाग। धौली गंगा और अलकनंदा के संगम पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा, यानी कि इसका सही जवाब option sorry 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 इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब इसका फ्रेंड्स धौली गंगा और, और अलकनंदा है। ठीक है, यहाँ पर जो विकल्प टाइप हुआ है गलत है। उत्तर प्रदेश में स्मार्ट सिटी की कुल संख्या कितनी है? ये प्रश्न कई बार रिपीट हो रहा है, याद रखना है इसको। यूपी में स्मार्ट सिटी की कुल संख्या दस है, ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। फिर देखिए जौनपुर के सरकी वंश का अंतिम शासक कौन था? जौनपुर में सरकी वंश का अंतिम शासक था Hussain Shah, option A correct है। और कौन एक कनाडा के प्रेयरी प्रांतों का हिस्सा नहीं है? अल्बर्टा, सस्केचेवान, मैनिटोबा और ओटारियो। कनाडा के प्रेयरी प्रांतों का कौन सा हिस्सा नहीं है? विश्व भूगोल के अंतर्गत यह प्रश्न पूछा गया है, सही जवाब इसका ओटारियो दिया गया है, Ontario. New lamps for old title से लेखों की एक सीरीज प्रकाशित की गई जिसमें नरमपंथी राजनीति की आलोचना प्रस्तुत की गई थी। किसके द्वारा? लाला लाजपत राय के द्वारा, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, अरविंदो घोष या फिर बिपिन चंद्र पाल के द्वारा। न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड ये प्रकाशित किया गया था, जो सीरीज थी वो अरविंदो घोष के द्वारा चलाई गई थी। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है। देखिए यहाँ पर कौन सही सुमेलित नहीं है? वन्यजीव दिवस तीन, तीन मार्च को मनाया गया था, आपको याद होगा। पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को होता है, ये भी आपको याद होगा। जैव विविधता दिवस होता है यहाँ पर बाईस मई को अभी मनाया गया था, ये भी आपको याद होगा, सब पढ़ाया गया है। ओजोन परत का संरक्षण दिवस मनाया जाता है सोलह अगस्त को, गलत है, ये होता है सोलह सितंबर को, सोलह सितंबर, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस में इसका जो, इसकी जो थीम है वो क्या है? हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इसे एक सौ सत्तानवे देशों ने इस बार मंजूरी दी थी। फिर अगला क्वेश्चन है कि भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर मिलेगा आपको? भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान मिलेगा आपको झांसी में, विकल्प बी करेक्ट है इसका। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। संथाल विद्रोह, कोल विद्रोह, चेरो विद्रोह और कुकी विद्रोह। सबसे पहले कौन हुआ था, उसके बाद कौन हुआ, फिर उसके बाद कौन हुआ, सबसे अंत में कौन हुआ, इस क्रम में इसको आपको बैठा देना है। आइए मैं आपको बताता हूँ। संथाल विद्रोह हुआ था अट्ठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ संथाल विद्रोह। अट्ठारह सौ इकतीस में हुआ था कोल विद्रोह, चेरो विद्रोह अट्ठारह सौ में हुआ और कुकी विद्रोह हुआ था उन्नीस सौ सत्रह से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस तक। तो सबसे बाद में आएगा कुकी विद्रोह, सबसे पहले आएगा चेरो विद्रोह, उसके बाद आएगा कोल विद्रोह, उसके बाद आएगा संथाल विद्रोह। ठीक है, तो इस प्रकार से आप सन याद रखेंगे तो सारे प्रश्नों को आप हल कर ले जाएंगे। कौन सही सुमेलित नहीं है? भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान मिलेगा आपको कानपुर में, सही है ना? हाँ। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान मिलेगा आपको कहाँ पर? लखनऊ। केंद्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान मिलेगा आपको झांकी, झांसी में, ये भी सही है। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ मिलेगा आपको? मेरठ में मिलेगा? नहीं, आपको जाना होगा कहाँ पर? आपको जाना होगा गाजियाबाद। ठीक है, निम्नलिखित में किसने पूर्वी समुद्री मार्ग से भारत तथा कानफू कैंटन के बीच व्यापार का उल्लेख किया है? पूर्वी समुद्री मार्ग से भारत तथा कानफू के बीच व्यापार का उल्लेख मिलेगा आपको अल-मसूदी के लेखों में। इसका सही जवाब ऑप्शन बी है। थोड़ा सा कंफ्यूजन भी है मुझे, बता दीजिएगा अगर आपको इसका राइट आंसर पता हो तो, लेकिन अल-मसूदी, अल-मसूदी ही मुझे सही लग रहा है। कौन सा एक वेदांग नहीं है? कल्प, निरुक्त, स्मृति और शिक्षा में वेदांग कौन सा नहीं है? तो स्मृति जो है ये वेदांग में नहीं आती है। डी स्कूलिंग सोसाइटी की अवधारणा किसने दी थी? डी स्कूलिंग सोसाइटी की अवधारणा दी गई थी इवान इलिच के द्वारा। क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। और फिर अगला क्वेश्चन है कौन सुमेलित है? देखिए यहाँ पर कौन सुमेलित है ये प्रश्न है, सुमेलित नहीं, नहीं कौन सुमेलित है? गणेश दामोदर सावरकर, नौजवान भारत सभा, ये सुमेलित है? नहीं लगता मुझे, ये गलत है। यहाँ पर होना चाहिए था सरदार भगत सिंह। नौजवान भारत सभा की स्थापना किसने की थी? सरदार भगत सिंह ने की थी। सरदार अजीत सिंह ने बनाया था भारत माता भारत माता सोसाइटी, ये बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि बाकी के जो दो ऑप्शन ये भी गलत ही रहेंगे। ठीक है, जीएस अरुंदले लिखा गया है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन पार्टी, जबकि यहाँ पर होना चाहिए था चंद्रशेखर आज़ाद। और भूपेंद्र नाथ दत्त के बारे में बताया गया है अभिनव भारत समाज, अभिनव भारत समाज लिखा गया था वीर सावरकर के द्वारा, ये भी याद रखना। तो सही जवाब केवल ऑप्शन बी निकल के आ रहा है। फिर देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किस शहर का स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में सफाई मित्र सुरक्षा चुनौती में शीर्ष प्रदर्शन था? किस शहर का स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में सफाई मित्र सुरक्षा चुनौती में शीर्ष प्रदर्शन था? इंदौर, वाराणसी, तिरुपति या फिर तिरुवनंतपुरम? सही जवाब है इसका इंदौर, ऑप्शन ए। 1503 में पुर्तगालियों ने भारत में अपना पहला किला कहाँ पर बनाया था? कन्नूर, कोचीन, गोवा या दीव में? 1503 में पुर्तगालियों ने भारत में अपना जो पहला किला बनाया था वो कहाँ पर बनाया था? ऑप्शन बी कोचीन में। बाजीराव पेशवा के दत्तक पुत्र का नाम भैया साहब, बाबा साहब, दादा साहब या फिर नाना साहब? बाजीराव पेशवा के जो दत्तक पुत्र थे उनका नाम था नाना साहब। कौन सही सुमेलित नहीं है?
Society for translating European sciences 1825 में कोलकाता में स्थापित हुआ, सही है। Indian association for the cultivation of science 1876 में, ये भी करेक्ट है। अलीगढ़ साइंटिफिक सोसाइटी 1864, ये भी सही है। बिहार साइंटिफिक सोसाइटी अठारह सौ अड़सठ, जबकि दिया गया है छाछठ, अड़सठ होना चाहिए था यहाँ पर, तो ये हमारा उत्तर है, ये सही सुमेलित नहीं है। कौन एक शहर दजला यानी कि टिग्रिस नदी के किनारे स्थित नहीं है? टिग्रिस नदी के किनारे कौन सा एक शहर स्थित नहीं है? शहर के नाम देखिए, मोसुल, किरकुक, सामरा और बगदाद। तो किरकुक आपको नहीं मिलेगा टिग्रिस नदी के किनारे, बाकी मोसुल, सामरा, बगदाद तीनों मिलेंगे आपको टिग्रिस नदी के किनारे। महात्मा गांधी ने अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी महात्मा गांधी ने? तो देखो यहाँ पर जो 1915 दिया गया है ना, स्थापना की बात हो रही है तो 1915 रहेगा, और इसको री एस्टेब्लिश किया गया था 1917 में। सही जवाब इसका 1915 रहेगा, री एस्टेब्लिश किया गया था 1917 में। तो यहाँ पर बात हो रही है केवल स्थापना की, तो ये 1915 ही इसका उत्तर रहेगा। फिर देखिए वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2021 के बारे में बात करते हैं। इस सूचकांक में भारत के चौरानवेवें स्थान पर है। तो भारत जो था वो चौरानवे स्थान पर था 2020 में, न कि 2021 में, तो पहला ऑप्शन गलत है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक को F A O, F A O के द्वारा जारी किया जाता है, ये भी गलत है, यानी कि दोनों विकल्प यहाँ पर गलत हैं। आपको बता देता हूँ कि 116 देशों की लिस्ट में भारत 101वें नंबर पर आ गया था 2021 में। 2020 में भारत जो था वो चौरानवें नंबर पर था। और इस सूचकांक को डब्ल्यू एच एच और concern world wide C W W द्वारा लॉन्च किया जाता है। वेल्ट हंगर हिल्फा डब्ल्यू एच एच और सी डब्ल्यू डब्ल्यू मिलकर वर्ल्ड हंगर इंडेक्स को जारी करते हैं। भारत की रैंक कितनी है? 101 है 2021 में। 2022 की रैंक अभी आई नहीं है, तो आप इसी से काम चलाइए। उत्तर प्रदेश के बजट 2021-22 की थीम क्या थी? महिला सशक्तिकरण, आत्मनिर्भरता द्वारा सशक्तिकरण, औद्योगिक विकास और कोविड नाइन्टीन और अर्थव्यवस्था। तो सभी विकल्प गलत हैं, तो सही क्या होगा? अगर यहाँ पर होता स्वावलंबन द्वारा सशक्तिकरण तब ये सही रहता, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंग्लिश में था वो सही था, हिंदी में गलत हो गया था। फिलहाल इसका जवाब ऑप्शन बी रहेगा, स्वावलंबन द्वारा सशक्तिकरण, एम्पावरमेंट बाय सेल्फ रेजिलियंस। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। तबकात नासिरी, ताज उल मासिर, तारीख उल हिंद और तुगलकनामा।
तो किसने लिखा है? तबकात नासरी किसने लिखा? ताजुल मासिर किसने लिखा? ये आपको मैच कराना है। तबकात नासरी का संबंध है मिनास उल सिराज से, ताजुल नासिर का संबंध है हसन निजामी से, तारीख उल हिंद का संबंध है अलबरूनी से और तुगलकनामा अमीर खुसरो ने लिखा है। तो ये राइट यहाँ पर करेक्टली मैच किए गए हैं। कुल 150 प्रश्न थे और इस वीडियो में हमने किए हैं डिस्कस कितने, 80 प्रश्न हमने कर लिए डिस्कस। बाकी के जो 70 प्रश्न हैं उसके लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके बाकी के जो 70 प्रश्न हैं उसको भी आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के भी शेयर भी। अगर आप UPPCS की परीक्षा देने वाले हैं तो ये पूरा वीडियो देखिएगा, दोनों पार्ट देखिएगा और इसे शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं बार बार कर रहा हूँ, आपसे निवेदन है। Thank you so much.